हेलो दोस्तों, मैं राकेश चौधरी आपका मैथमेटिक्स टीचर वेलकम करता हूं Digital Tyari के यूट्यूब चैनल पर। हम बात कर रहे हैं Boat and Stream के बारे में और हम देख रहे हैं पार्ट नंबर फोर जो कि हमारा लास्ट पार्ट है इस चैप्टर का, और हम फॉलो कर रहे हैं Rakesh Yadav Class Notes। देखते हैं क्वेश्चन हम क्वेश्चन नंबर थर्टीन क्या कह रहा है, तेरह नंबर देखिएगा। अच्छा क्वेश्चन है, ध्यान से देखिएगा। एक नाविक पच्चीस किलोमीटर धारा के विरुद्ध और उनतालीस किलोमीटर धारा के साथ जाने में आठ घंटे का समय लेता है। ध्यान से सुनिए, टोटल समय कितना है, आठ घंटे का। किस किस के लिए? पच्चीस किलोमीटर और उनचालीस किलोमीटर के लिए। तो क्या हम पच्चीस और उनचालीस जो किलोमीटर है, ये जो दूरी तय की जा रही है आठ घंटे में, तो पच्चीस और उनतालीस को डायरेक्ट ऐड कर कर हम टोटल डिस्टेंस कह सकते हैं क्या? नहीं। क्यों? क्योंकि पच्चीस किलोमीटर तो है धारा के विरुद्ध और उनतालीस किलोमीटर है क्या धारा के साथ में। तो इसका मतलब हमें पता है कि धारा के विरुद्ध जो होती है स्पीड वो होती है x माइनस वाई और धारा के साथ में जो होती है वो होती है x प्लस वाई। तो हम कह सकते हैं आठ घंटे का टोटल समय लग रहा है, तो टोटल समय पच्चीस किलोमीटर और उनचालीस किलोमीटर को तय करने में लग रहा है, लेकिन पच्चीस किलोमीटर के समय स्पीड अलग है और उनचालीस किलोमीटर के समय स्पीड अलग है। तो टाइम हमें पता है जो कि डिस्टेंस अपॉन स्पीड होता है। तो पच्चीस किलोमीटर के समय स्पीड क्या है, धारा के विरुद्ध मतलब x माइनस वाई, और उनचालीस किलोमीटर के समय स्पीड क्या है, धारा के साथ मतलब x प्लस वाई। तो इसका मतलब distance upon speed, distance upon speed क्या हो गया, टाइम, और टोटल टाइम कितना है, आठ घंटे का ये रहा। ठीक है, यहां तक बात करते हैं आगे। और आपको दूसरी वाली कंडीशन कह रहा है कि बावन किलोमीटर धारा के साथ और तीस किलोमीटर धारा के विरुद्ध जाने में दस घंटे लगते हैं। तो दस घंटे का समय दे रखा आपको टोटल, और समय होता है क्या, डिस्टेंस अपॉन स्पीड। तो डिस्टेंस है बावन किलोमीटर की, कब, धारा के साथ, इसका मतलब x प्लस वाई, तो यहां लिख लेते हैं इसको, ये लीजिए। और तीस किलोमीटर है धारा के विरुद्ध, इसका मतलब अप स्ट्रीम, वो आ गया x माइनस वाई। तो distance upon speed, distance upon speed आप क्या कह सकते हैं, टाइम होता है। तो ये कुल मिलाकर तीस और बावन किलोमीटर कवर करने में टोटल टाइम हो गया टेन आवर्स का। ठीक है, यहां तक। अब इसके बाद इसको करने के दो तरीके आपके सामने आ जाते हैं।
पहला तरीका तो ये, इन इक्वेशंस को सॉल्व कीजिए, और वो कैसे आप देख सकते हैं x माइनस वाई और x प्लस वाई है, तो या तो x माइनस वाई का फैक्टर सिमिलर कर लीजिए या फिर x प्लस वाई का फैक्टर सिमिलर कर लीजिए। ठीक है, तो आप चाहे उसका फैक्टर सिमिलर कर सकते हैं। अगर आपको लगता है x माइनस वाई का फैक्टर सिमिलर करना है तो आप इसका कर लीजिए, और अगर आप चाहें तो x प्लस वाई का करना चाहें तो वैसे कर सकते हैं जैसे हम नॉर्मल इक्वेशंस में करते हैं वैसे। लेकिन उससे भी आसान तरीका एक है जिसमें थोड़ा सा आपको एक्टिव रहकर सोचना पड़ेगा। आप x और y की वैल्यूज अज्यूम कीजिए कि क्या होगी। जैसे ये आपको पूछा तो क्या है, नाव की गति पूछी है, नाव की गति मतलब x का मान पूछा आपको, ये आपको निकालना है। तो आप x और y दोनों की वैल्यू अज्यूम करना शुरू कीजिए, और वो इस तरीके से अज्यूम करना है कि ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए। अगर ये इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाती है x और y दोनों की वैल्यू से, तो फिर जो आपको x पूछा है केवल, तो नाव की गति ही पूछी है, तो x का मान जो हम अज्यूम कर रहे हैं वो हमारा सही होगा और आंसर हो जाएगा। ठीक है, अभी ऑप्शन नहीं, अगर ऑप्शन होता तो थोड़ी हेल्प और ज्यादा मिल जाती। एक वैल्यू तो हम ऑप्शन से लेते और दूसरी वैल्यू उससे रिलेट करते हुए यहाँ मैच करते, अगर आठ और दस आ जाता तो वो ऑप्शन हमारा सही हो जाता, लेकिन अभी ऑप्शन नहीं है तो हम दोनों ही वैल्यू अज्यूम करते हुए चलते हैं। तो देखिएगा, ये तो आपको पता है x का मान y से ज्यादा लेना है आपको, तो किस तरीके से अरेंज करें इन्हें। अगर इस x को मैं दस ले लूं और y को मैं थ्री ले लूं, अभी ये कंफर्म नहीं है, ये सही है, देखते हैं। दस और तीन लूं तो दस और तीन कितना, तेरह, तो उनचालीस बटा तेरह ये कितना आ गया, तीन। फिर यहां रखूंगा तो दस माइनस तीन करूंगा तो सात होगा, तो पच्चीस बटा सात नहीं होगा। चलिए ठीक है, फिर नहीं लेते ये वैल्यू। तो फिर क्या वैल्यू ले सकते हैं हम, तो x प्लस वाई की वैल्यू और क्या ली जा सकती है, अगर ये नहीं तो x प्लस वाई ये थर्टी नाइन है तो ये तेरह से जा रहा है, या फिर इधर देखते हैं यहाँ तेरह हो जाए तो भी नहीं है, सेट हो रहा है। चलिए तो फिर x की वैल्यू हम लेते हैं कितनी, यहाँ फाइव, तो ये फाइव कब होगा, टेन माइनस उससे टेन प्लस फिफ्टीन नहीं, तो इसकी वैल्यूज क्या ले सकते हैं हम। चलिए देखिएगा, x और y की वैल्यू अज्यूम करने में दिक्कत आ रही है तो हम वैल्यू x और y के इंडिविजुअल अज्यूम ना करके x प्लस वाई और x माइनस वाई की वैल्यूज अज्यूम करते, वो ज्यादा आसान रह जाएगा। तो x प्लस वाई की वैल्यू मैंने ले ली कितनी, तेरह, तो मैं देख सकता हूँ x प्लस वाई तेरह लूंगा तो उनचालीस बटा तेरह कितना होगा, ये तीन।
बराबर में कितना है, आठ है, तो तीन तो आ चुका है, यहां से मुझे पांच चाहिए, तो x माइनस वाई कितना अज्यूम कर लूं, फाइव, क्योंकि ट्वेंटी फाइव अपॉन फाइव करूंगा तो कितना आ जाएगा ये फाइव। तो इसका वाला x माइनस वाई आपने पांच लिया तो पच्चीस बटा पांच, पांच हो गया। X प्लस वाई आपने तेरह लिया तो उनचालीस बटा तेरह, तीन हो गया, पांच और तीन जोड़ने पर आठ हो गया। चलिए ठीक है, अभी तक तो इसमें भी चेक कर लीजिए, आपने x प्लस वाई तेरह लिया है तो बावन बटा तेरह करेंगे तो कितना आ गया, चार, ठीक है। और तीस बटा पांच कर रहे हैं तो ये कितना आ गया, छह, छह और चार दस हो रहा है। इसका मतलब ये वैल्यूज आपने x प्लस वाई और x माइनस वाई की बिल्कुल सही ली है। अब हम देख लेते हैं, हमें तो केवल x चाहिए तो केवल x तो निकाल सकते हैं यहाँ से, कोई बड़ी बात नहीं है। दो वेरिएबल का टोटल है और उन्हीं दो वेरिएबल का डिफरेंस है, तो फर्स्ट वाला वेरिएबल लेना है, पहली वाली चर लेनी है, तो इनको जोड़कर आधा कर लेते हैं। तो तेरह और पांच कितना हो गया, अठारह बटा दो कर लिया तो फाइनली आंसर आ गया नौ किलोमीटर प्रति घंटा। यही अगर y पूछा होता तो तेरह में से पांच घटा देते तो आठ आता, आठ बटा दो कर लेते तो चार आ जाता, तो आंसर हो जाता y का फोर किलोमीटर पर आवर। लेकिन x पूछा है तो उसका आंसर आ गया नाइन किलोमीटर पर आवर। तो ये था हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्टीन। बात करते हैं इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन के बारे में। क्या कह रहा है क्वेश्चन नंबर चौदह, देखिएगा। क्वेश्चन नंबर चौदह आपको कह रहा है एक नाविक चौबीस किलोमीटर धारा के साथ और छत्तीस किलोमीटर धारा के विरुद्ध नौ घंटे में जाता है। तो चौबीस और छत्तीस ये टोटल डिस्टेंस वो नौ घंटे में तय करता है, लेकिन दोनों चौबीस किलोमीटर में और छत्तीस किलोमीटर में उसकी स्पीड अलग अलग है। तो चौबीस किलोमीटर तो जा रहा है क्या वो धारा के साथ, इसका मतलब x प्लस वाई, तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड टाइम हो गया। और छत्तीस किलोमीटर जा रहा है धारा के विरुद्ध, इसका मतलब x माइनस वाई, तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड ये भी टाइम हो गया। तो टोटल टाइम कितना है उसका, नौ घंटे का। कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। फिर छत्तीस किलोमीटर धारा के साथ और चौबीस किलोमीटर धारा के विरुद्ध, तो छत्तीस किलोमीटर धारा के साथ मतलब डाउन स्ट्रीम और चौबीस किलोमीटर धारा के विरुद्ध मतलब अप स्ट्रीम। तो distance upon speed, distance upon speed time, total time आपको दे रखा है कितना, साढ़े आठ घंटे मतलब एट पॉइंट फाइव। अब अगेन इसके बाद में आपको दो तरीके इसको करने के, या तो x प्लस वाई का फैक्टर सिमिलर कर लीजिए या x माइनस वाई का फैक्टर सिमिलर करके इक्वेशन सॉल्व करते वैसे कीजिए, लेकिन वो प्रोसेस काफी लेंदी और कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा। तो आसान तरीका क्या है, x प्लस वाई और x माइनस वाई की वैल्यूज अज्यूम कीजिए, जो कि यहां रखने पर ये जो इक्वेशन है बराबर में नाइन और बराबर में एट पॉइंट फाइव वो सेटिस्फाई हो जाए। अगर वो हो जाएगा तो x प्लस वाई और x माइनस वाई की वैल्यू आने के बाद में आपको नाव की चाल मतलब x का मान पूछ रहा है तो वो भी आसानी से निकल जाएगा। तो देखते हैं, वैल्यू अज्यूम करते हैं।
X प्लस वाई को 12 लें, सही है या नहीं अभी रखने पर पता चलेगा। तो अगर 12 लेता हूं तो चौबीस बटा बारह करूंगा तो कितना आ गया ये दो, बराबर में कितना है 9 है, तो दो आ चुका है, तो अब और कितना चाहिए आपको सात, तो 36 अपॉन x माइनस वाई है, तो 36 में किससे डिवाइड करने पर 7 मिल जाएगा, तो अगर डिवाइड करके देखें 36 तो 9 ये फिर या 12, 6 4 से 9 बार नहीं होगा इससे, तो फिर वैल्यू चेंज करते हैं, जैसे कि यहाँ पर तो ये चला जाएगा। अगर 36 में आपको चाहिए कितना, ये 12 2 आ चुका है, 7 चाहिए, तो 7 से तो ये नहीं बैठ रहा है, ठीक है, तो फिर 12 नहीं लेते। तो फिर x प्लस वाई की वैल्यू क्या ले सकते हैं, अगर 12 नहीं लेंगे तो, तो x प्लस वाई की वैल्यू हम अज्यूम करते हैं जैसे कि 6, 6 अगर ले x इसकी तो चौबीस बटा छः करूंगा तो कितना आ गया, ये 6 बार जाएगा, ठीक है, सॉरी ये जाएगा कितनी बार, 4 बार, वो कितना है 9, तो अब कितना चाहिए आपको 5, तो x माइनस वाई से 5 ये भी नहीं, चलिए फिर वैल्यू और कोई देखते हैं। अगर 8 देखें यहाँ पर x प्लस वाई को तो चौबीस बटा आठ करूंगा तो कितना होगा 3, 9 है तो कितना चाहिए 6, तो 36 में 6 से अगर डिवाइड करूं तो 36 बटा छः छः जरूर हो जाएगा। तो x प्लस वाई को 8 लेते हैं तो चौबीस बटा आठ करते हैं 3 आता है, x माइनस वाई को 6 लेते हैं तो छत्तीस बटा छः करने पर 6 आ रहा है, तो 3 और 6 9, पहली वाली इक्वेशन तो ओके है। सेकंड वाली देख लेते हैं, सेकंड वाली अगर देखें x प्लस वाई आपने 8 लिया है तो छत्तीस बटा आठ करेंगे आप, तो छत्तीस बटा आठ करेंगे तो ये कितना हो जाएगा आपका, पूरा पूरा तो जाएगा नहीं, लेकिन 4 से ये गया 9 और 4 से ये x प्लस वाई 8, ये 2, 9 बटा दो मतलब 4.5 तो आया है इसकी वैल्यू, ठीक है। ये आपने 6 लिया है तो चौबीस बटा छः करेंगे तो कितनी बार जाएगा, 4 बार, तो ठीक है ये 4.5 आ गया, ये 4 आ गया, टोटल 8.5 हो गया, इसका मतलब ये वैल्यू बिल्कुल सही है। चलिए तो अब x प्लस वाई और x माइनस वाई जो वैल्यू हमने अज्यूम की बिल्कुल सही आ गई हमारे पास। अब आपको पूछा क्या है, नाव की चाल मतलब केवल x का मान, तो केवल x का मान तो आप निकाल ही सकते हैं, दोनों को ऐड कर लीजिए, तो दोनों को ऐड किया कितना हो गया ये, ये हो गया 14, उसका आधा कर लिया जो कि है 7 किलोमीटर पर आवर, और यही आपको पूछा गया था जो कि आंसर आ चुका। अगर आपको y का मान पूछता तो 8 में से 6 कम कर लेते 2, 2 का आधा कर लेते 1, तो आंसर आ जाता y का कितना 1 किलोमीटर पर आवर, लेकिन पूछा x है तो आंसर आया 7 किलोमीटर पर आवर। बात करते हैं हमारे लास्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 की। देखिएगा क्वेश्चन नंबर 15 क्या कह रहा है, जो कि हमारे इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन है।
क्या है क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन आपको कह रहा है कि एक समुद्री जहाज किनारे से 77 किलोमीटर दूर है, उसमें एक छेद हो जाता है जिससे कि प्रत्येक साढ़े पांच मिनट में दो सही एक बटा चार टन पानी निकलता है, मतलब उस जहाज के अंदर जाता है। एक निकासी नल भी लगा हुआ है जो कि प्रति घंटे बारह टन पानी बाहर फेंकता है। ठीक है, तो ज्ञात ये करना है कि इसे किस चाल से चलना चाहिए। जब ये डूबने वाला हो तो इसे छह किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से आने वाला बचाव जहाज आकर बचा ले। सामने से जहाज आएगा इसको बचाने के लिए और उसकी स्पीड होगी सिक्स किलोमीटर पर आवर की, और ये डूबने वाला ही हो तब वो आकर इसको बचा ले। और डुबाने के लिए 69 टन जो पानी है वो क्या होता है, पर्याप्त होता है, सफिशिएंट होता है। तो देखते हैं किस तरीके से होगा। थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है, इसको अब छोटा कर सकते हैं हम क्योंकि आपने रीड कर लिया होगा। चलिए क्या कह रहा आपको, साढ़े पांच मिनट में दो से एक बटा चार टन पानी उसके अंदर जाता है। तो साढ़े पांच मिनट का मतलब हो गया ग्यारह बटा दो मिनट। ग्यारह बटा दो मिनट में कितना पानी जा रहा है, चार का दो से आठ और एक नौ बटा चार टन। ठीक है, तो एक मिनट में कितना जाएगा, एक मिनट में जाएगा नौ बटा चार है। यूनिटी मेथड एक एक नियम से देखो तो इलेवन बाई टू कहाँ जाएगा, उसके नीचे, तो ये इलेवन अपॉन टू, तो वो टू कहाँ चला गया, ऊपर। इतना टन पानी जाएगा। ये तो एक मिनट की बात हो गई, लेकिन जो बाहर निकल रहा है पानी वो प्रति घंटे है, मतलब साठ मिनट है। तो इसको भी साठ मिनट में देखें कितना पानी अंदर जाएगा, तो ये सिक्सटी मिनट में मैं देख सकता हूं पानी अंदर कितना जाएगा, नाइन टू फोर, ये इलेवन और ये मल्टीप्लाई में कितना, सिक्सटी। ये जो तीन स्टेप में लिखा है ये सिंगल स्टेप में लिखकर भी हम देख सकते थे। ये तो हमने कुछ नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ ये जो मिक्स फ्रैक्शन था उसको फ्रैक्शन में लिखा, फिर यूनिटी मेथड से वन मिनट की वैल्यू निकाली, और जो निकासी नल है मतलब जो पानी बाहर निकाल रहा है वो सिक्सटी मिनट एक घंटे का आपको दे रखा है बारह टन पानी, तो इसको भी हमने एक घंटे वाला सिक्सटी मिनट में कन्वर्ट किया है। एक मिनट में इतना टन तो सिक्सटी मिनट में इतना टन होगा। कैंसिल कर लेते हैं इसको, ये कैंसिल हो गया टू टाइम्स, ये कैंसिल हो गया थर्टी, तो नौ का तीन से कितना दो सौ सत्तर, तो टू सेवेंटी अपॉन कितना आ गया इलेवन टन जो है एक घंटे में पानी उस जहाज में जाता है, और बाहर कितना निकलता है प्रति घंटे बारह टन। तो इसका मतलब हर एक साठ मिनट मतलब पर आवर में अगर मैं देखूं।
तो उसमें पानी रहा कितना, इतना तो गया, बारह टन बाहर आ गया, तो रहा कितना, तो हम देख लेते हैं 270 अपॉन 11 60 मिनट, मतलब एक घंटे में इतना पानी अंदर जाता है और 12 टन बाहर निकल जाता है। तो अभी भी पर आवर हर एक घंटे में पानी अंदर कितना रहता है, तो वो इसका अंतर देख लेते हैं। एलसीएम आया 11, 11 का 12 से मल्टीप्लीकेशन होगा, कितना होगा 132, क्योंकि 11 और 12 का अगर गुणा करवाऊंगा तो 132 ही आएगा। 270 में से 132 हमें कम करना है तो कर लेते हैं। 132 में 8 जोड़ा तो ये कितना हो गया, ये हो गया 40, फिर 30 जोड़ेंगे तो 170, तो ये हो गया 130 और ये 8 138, 138 अपॉन 11 इतना टन जो है वो पानी हर एक घंटे में उस जहाज के अंदर घुसता रहेगा। अब उसे डुबाने के लिए कितने टन की जरूरत है, कितने टन पानी की जरूरत है, 69 टन पानी अगर उसके अंदर चला जाता है तो वो जहाज डूब जाएगा। तो अगर मैं देखूं पर आवर, मतलब हर एक घंटे में उसमें कितना पानी रह रहा है जहाज में, 138 बट्टा 11 टन, और 69 टन जो है वो पानी काफी है उसे डुबाने के लिए। तो कितने घंटे बाद में वो डूब सकता है, तो वो डूब सकता है 69 टन सफिशिएंट है, और 138 अपॉन 11 जो है ये हर बार हर एक घंटे में पानी रह रहा है जहाज में, क्योंकि इतना पानी तो घुसता है 270 अपॉन 11 टन और 12 टन जो है पानी बाहर निकल जाता है, तो फाइनली हर एक घंटे में 138 अपॉन 11 टन पानी रहता है। तो इस तरह से हर एक घंटे 138 बटा ग्यारह टन पानी रहता रहेगा। तो जब 69 टन पानी हो जाएगा तो वो जहाज डूब जाएगा। तो 69 टन पानी होने में कितना समय लगेगा वो हम देख लेते हैं। तो 69 अपॉन 138 अपॉन 11, तो 11 कहाँ चला गया, ऊपर, ये कैंसिल हो गया 2 टाइम्स, तो इसका मतलब कितना समय, ग्यारह बटा दो घंटे। क्योंकि अगर इस तरह से हर एक घंटे 138 बटा ग्यारह टन पानी रहता रहा जहाज में, तो 69 टन पानी रहने में ग्यारह बटा दो घंटे का समय लग जाएगा। अब तो हमारा आंसर आ चुका है, क्योंकि अब हम देख सकते हैं कि वो जो जहाज है कितना दूर है किनारे से, 77 किलोमीटर, 77 किलोमीटर की दूरी पर है। तो उसे जो जहाज बचाने जा रहा है, जो स्पीड लेकर जा रहा है 6 किलोमीटर पर आवर की, वो कब बचा लेगा उस जहाज को, जब उसको खींचकर कहाँ लेकर आ जाएगा, किनारे की तरफ। तो इसका मतलब वो जहाज जा रहा है उसे लेकर आएगा तो रिलेटिव स्पीड क्या होगी, दोनों का टोटल होगी। तो इस जहाज की स्पीड निकालनी है वो हमें पता नहीं है, वो हमने माना x। तो रिलेटिव स्पीड अगर मैं देखूं तो रिलेटिव स्पीड हो जाएगी x प्लस कितना, 6।
ठीक है, कितने टाइम में लाना है उसे, ग्यारह बटा दो में, और डिस्टेंस इनटू मैं करूंगा अगर, सॉरी स्पीड इनटू टाइम करूंगा तो क्या आएगी डिस्टेंस, और वो डिस्टेंस कितनी कवर करनी है उन्हें 77 किलोमीटर की, तो ये तो स्पीड हो गई, रिलेटिव स्पीड दोनों जहाजों की, ठीक है। और समय कितना है ग्यारह बटा दो, तो इसका मतलब डिस्टेंस जो कि 77 किलोमीटर है वो मैं देख सकता हूं क्या है, 77 किलोमीटर जो डिस्टेंस है वो डिस्टेंस होगी आपकी, वो डिस्टेंस क्या होगी आपकी, डिस्टेंस जो है वो स्पीड इनटू टाइम होगी। तो स्पीड क्या होगी, रिलेटिव स्पीड, और टाइम कितना है ग्यारह बटा दो, तो ये इलेवन बाई टू, ये कैंसिल आउट हो गया, सेवन टाइम सेवन का टू से मल्टीप्लीकेशन फोर्टीन, एक्स प्लस सिक्स जो है वो फोर्टीन है, मुझे तो एक्स निकालना है, तो फोर्टीन में से सिक्स मैं सब्ट्रैक्ट कर लेता हूं, तो कितना आ गया, ये आ गया आठ किलोमीटर प्रति घंटा। यही आपको पूछा गया था कि उस जहाज की स्पीड क्या रखी जाए, तो एट किलोमीटर पर आवर। ये जो है सारा काम ये बिना लिखे कर सकते हैं आप, वर्बली कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है। पर मिनट का आपने देखा सिक्सटी मिनट क्यों, क्योंकि सिक्सटी मिनट हर एक घंटे में जो बाहर निकलने वाला पानी है उसकी क्वांटिटी दे रखी है, तो हर एक घंटे में अंदर घुसने वाले पानी की क्वांटिटी भी ले ली, तो हर एक घंटे में पानी बच कितना रहा है जहाज में वो क्वांटिटी भी आ गई। तो 69 क्वांटिटी सफिशिएंट होती है उसे डुबाने के लिए। तो इस स्पीड से 69 क्वांटिटी मतलब 69 टन जो पानी जाने में कितना समय लगेगा, ग्यारह बटा दो घंटे का समय, फिर तो हमारा आंसर आ गया, समय आ गया ग्यारह बटा दो, डिस्टेंस है 77 किलोमीटर, स्पीड इसकी और दूसरे वाले जहाज की रिलेटिव स्पीड होगी, स्पीड इनटू टाइम डिस्टेंस होता है, तो एक्स की वैल्यू आ गई 8 किलोमीटर पर आवर। ये था हमारा लास्ट क्वेश्चन इस चैप्टर का और इस वीडियो का भी लास्ट क्वेश्चन। तो हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में हमारे नेक्स्ट चैप्टर की। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेयर और कमेंट बॉक्स में कमेंट्स जरूर जरूर कीजिए। Thank you so much.
Please like, share, subscribe Digital Tyari.